durg राजीव नगर के एक मकान में चोरी की घटना में दुर्ग पुलिस ने चंद घंटों में दो आरोपियों को गिरफ्तार किया है और सभी सामान को बरामद कर लिया है। durg में राजीव नगर स्थित मकान में अज्ञात चोरों द्वारा अलमारी में रखे दो सोने की अंगूठी, एक जोड़ी सोने का टॉप्स, चांदी का पायल सहित संतानवे हजार नगद सहित कुल राशि दो लाख पचपन हजार रुपए की चोरी की घटना को अंजाम दिया था, जिस पर durg कोतवाली पुलिस ने प्रार्थी शीतल गुप्ता की शिकायत पर पतासाजी के लिए टीम गठित कर विवेचना के दौरान दो संदिग्ध व्यक्तियों से पूछताछ की, जिसमें पूछताछ करने के दौरान दोनों ने चोरी करना स्वीकार किया है, जिसके तहत दुर्ग पुलिस ने दोनों आरोपियों में साहू सुनील सोनी को राजीव नगर निवासी को गिरफ्तार कर चोरी किए गए सारे सामान को जब्त कर लिया है और आरोपियों को ज्यूडिशियल रिमांड पर माननीय न्यायालय में durg पेश किया है।
राजीव नगर से हमको एक सूचना आई थी, शीतल गुप्ता नाम की महिला है, उन्होंने report दर्ज कराई कि उनके घर में चोरी हो गई है, जिस पर थाना प्रभारी द्वारा तत्काल संज्ञान लेते हुए वरिष्ठ अधिकारियों को सूचित किया गया और तुरंत अपनी टीम गठित कर उसमें पतासाजी की गई, जिसमें हमने दो आरोपियों को गिरफ्तार किया है और जितने भी की चोरी थी वो सब सारे माल मसरूका बरामद कर लिया गया है।
कितने आरोपी हैं?
इसमें दो आरोपी हैं।
ग्रैंड ACN news के लिए durg से नसीम फारूकी की report.